हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम कोई रेसिपी लेकर नहीं आए हैं फ्रेंड, तो आज हम पांच Amazing Useful Tips लेकर आए हैं जो हमारे काम को आसान कर देंगे। तो आप ये देख सकते हैं, ये अदरक है। तो अदरक हम डेली यूज करते हैं सब्जी में, चाय में। तो अदरक को छील कर छिलके को क्या करते हैं, हम फेंक देते हैं। लेकिन आज से हम छिलके फेंकेंगे नहीं, इस तरह से छीलकर अलग बर्तन में रख लेना है। आप देख सकते हैं, आप छिलने की सहायता से भी छील सकते हैं अदरक को। आप देख सकते हैं इस तरह से हम सारे छिलके को अच्छे बर्तन में रखेंगे, क्योंकि हमको इसका यूज करना है, फेंकेंगे नहीं अदरक के छिलके को। ये बहुत काम के होते हैं फ्रेंड, अक्सर लोग छिलके फेंक देते हैं। तो आप देख सकते हैं हम छिलका उतार लिए हैं अदरक का। हम इसी तरह से डेली अदरक छीलकर यूज करेंगे और छिलके को रख लेंगे। तो अब हम क्या करेंगे, इसको धूप में सूखने के लिए रख देते हैं। पूरे दिन भर धूप में सूखने के बाद आप देख सकते हैं अच्छी तरह से सूख गया अदरक। ये डब्बा में चाय पत्ती है जिससे हम चाय बनाते हैं, उसमें मिला देंगे। इस तरह से चम्मच से ऊपर नीचे कर देंगे। और हम क्या करेंगे, ये हमारे अदरक का छिलका यूज में आ जाएगा चाय बनाने में। तो उम्मीद करेंगे आपको पहला टिप्स बहुत पसंद आया होगा फ्रेंड। तो ये है साबुन का कवर। साबुन निकाल लेने के बाद हम क्या करते हैं, कवर को फेंक देते हैं। लेकिन ये बहुत ही Useful Tips है फ्रेंड, आप देख सकते हैं इसके कवर में बहुत सुगंध है, खुशबू है। तो हम क्या करेंगे, ये सॉक्स है, मोजे, तो इसको इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। जब भी साबुन खाली होगा तो क्या करेंगे, इस तरह से फोल्ड करके सॉक्स को रख देने से जब आप यूज कीजिएगा निकाल कर तो ये बहुत खुशबू आएगा इससे, मोजे से। तो उम्मीद करेंगे कि आपको ये दूसरा टिप्स भी पसंद आया होगा फ्रेंड। तो आज से आप साबुन का कवर फेंकेंगे नहीं, जितना भी कवर निकलेंगे उसमें आप हर फैमिली मेम्बर का सॉक्स डालकर रख सकते हैं।
ताकि इससे अच्छे खुशबू आए निकालने पर। तो है ना काम का टिप्स फ्रेंड। तीसरा टिप्स हमारा बचे हुए आटा को लेकर है। आप देख सकते हैं ये फ्रिज में हम आटा रखे थे तो ये बहुत चिल्ड हो गया है, बहुत ठंडे, इससे रोटी नहीं बनेंगे। तो कभी क्या करते हैं हम आटा निकालने भूल जाते हैं, रोटी बनाने से एक दो घंटा पहले निकालना हम भूल जाते हैं। तो क्या करना है, इधर पानी गर्म कर लेना है और उसमें आटे को रख देना है बर्तन के साथ ही इस तरह से दस मिनट तक। तो आटा आसानी से नरम हो जाएगा, आप देख सकते हैं मुलायम हो गया है, नॉर्मल हो गया है आटा, चिल्ड था जो। तो अब हम इससे रोटी बना सकते हैं फ्रेंड। तो उम्मीद करेंगे आपको ये भी तीसरा टिप्स पसंद आया होगा। आप देख सकते हैं आटा कितने आसानी से मुलायम हो गया है। दस मिनट भी नहीं लगा फ्रेंड, आठ नौ मिनट तक में ये कंप्लीट हो गया है नॉर्मल होकर। तो ये है चौथा टिप्स, प्लास्टिक बोतल अक्सर हम फेंक देते हैं, कोल्ड ड्रिंक का, सरसों तेल का, वाटर बोतल प्लास्टिक का हम यूज करते हैं तो उसको क्या करते हैं, बाद में फेंक देते हैं। तो आज हम प्लास्टिक बोतल का Useful Tips बताएंगे। तो इधर दिए जला कर रखे हैं, आप देख सकते हैं, हल्का सा चाकू गर्म कर लिए हैं और बोतल के गर्दन पास काट लेंगे। गरम चाकू से आसानी से कट जाता है फिर। तो इस तरह से काट लेना है घुमाते हुए। आए आप देख सकते हैं इधर हम मटर रखे हैं, मटर को स्टोर करेंगे कैसे प्लास्टिक बोतल में। आप चाहे तो बिना काटे भी रख सकते हैं फ्रेंड, पर निकालने में थोड़ा दिक्कत होगा और डालने में भी, इसलिए काट लेने से आसानी से डाल भी सकते हैं मटर को और निकाल भी सकते हैं। आप देख सकते हैं बोतल कट गया है। अब हम क्या करेंगे, सारे मटर को भरेंगे उसमें। बोतल का ढक्कन नहीं फेंकना है, उसी में लगा कर रखना है। पहले क्या करते हैं, ऊपर में इस तरह से हल्का हल्का कट लगा देते हैं दो तीन जगह, ताकि इससे बोतल आसानी से घुस जाएंगे, अंदर फंसेंगे अच्छे से। इस तरह से आप देख सकते हैं। तो अब हम मटर को भर लेंगे बोतल में।
अभी मटर सस्ते हैं फ्रेंड, तो आप क्या करें, इससे प्लास्टिक बोतल में भरकर मटर आप फ्रीजर में स्टोर कर सकते हैं इस तरह से पूरे साल भर के लिए। इसको अंदर कर देंगे इस तरह से, आप देख सकते हैं पैक हो गया है। जब हमको यूज करना हो तो इस तरह से निकाल लेना है, जितना यूज करना है उतना निकाल लेना है इस तरह से, और फिर से कवर कर देना है। आप देख सकते हैं इस तरह से आप फ्रीजर में रख सकते हैं प्लास्टिक बोतल में मटर ढेर सारा पूरे साल भर के लिए। ये पांचवा टिप्स है भरे हुए डब्बे के लेकर। आप देख सकते हैं ये चायपत्ती है, फुल भरा हुआ डब्बा है, तो इसमें चम्मच डालने से अंदर नहीं जाते हैं और ढक्कन नहीं लगता है फ्रेंड। आप देख सकते हैं ना, इसका ढक्कन नहीं लग रहा है, ऊपर रह गया है। तो क्या करेंगे हम, चम्मच को इस तरह से निकालेंगे और उल्टे साइड से डंडे तरफ घुसा कर रखेंगे। आप देख सकते हैं आसानी से ढक्कन लग गया है चायपत्ती का डब्बा का। तो आप कोई भी सामान भरे हुए डब्बा में चम्मच अगर डालते हैं तो इस तरह से डाल सकते हैं। उम्मीद करेंगे आपको सारा टिप्स पसंद आया होगा फ्रेंड। हमसे जुड़े रहने के लिए वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको इस तरह के नए नए रेसिपी और टिप्स की जानकारियाँ मिलते रहे। प्लीज़ फ्रेंड वीडियो को फुल वॉच करें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। अगर हमारे चैनल में नए आते हैं तो please like, subscribe and share करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।